नमस्कार दोस्तों, तो इसे इंसान को ज़िंदगी जीने के लिए दोस्तों क्या चाहिए? अन्न चाहिए। अन्न कहाँ से आएगा दोस्तों? खेतों से आएगा। और खेतों की सुरक्षा किसके हाथ में दोस्तों? किसान के लिए। तो किसान को अन्न उगाने के लिए दोस्तों क्या चाहिए? दोस्तों खाद चाहिए, बीज चाहिए और पानी। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी दोस्तों पानी है, क्योंकि तो पानी किसान के पास खेतों की सिंचाई के लिए कहाँ से आएगा दोस्तों? बांधों से आएगा। तो ऐसे ही दोस्तों हम आ चुके हैं चंद्रप्रभा बांध कह सकते हैं, वन्यजीव अभ्यारण्य कह सकते हैं, यहाँ बहुत कुछ है। तो आप देख रहे हैं कि Chandra prabha dam में हम आए हुए हैं। आप देख रहे हैं दोस्तों बहुत हल्के में लिखा है इसलिए बहुत कम आपको समझ में आएगा, Chandra prabha dam and wetland. तो दोस्तों ये डैम में जाने का रास्ता है, काफ़ी खूबसूरत बनाया गया है। तो आइए चलते हैं और देखते हैं कि Chandra prabha dam जो चंदौली में दोस्तों स्थित है कैसा है, कितना बड़ा है, कितना पानी है और इसके क्या खूबसूरत नज़ारे हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि हम बांध के ऊपर से चल रहे हैं और काफ़ी अच्छा मतलब रास्ता उस पर बनाया गया है बांध पे जाने के लिए। तो हम दोस्तों Chandra prabha dam पे हैं जो कि चंद्रप्रभा नदी पे बनाया गया है। और साथ ही साथ दोस्तों ये डैम जो है जो Chandraprabha wildlifesanctuary के अंतर्गत आता है, यानी इस नदी का जो किनारा मुहाना या जो भी आप कह सकते हैं जगह है वो चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य के रूप में है, जहाँ पर कि जीवों को संरक्षित किया जा रहा है। तो आप देख रहे हैं दोस्तों काफ़ी दूर तक पानी ही पानी है और दूसरी तरफ देखिए दोस्तों पूरा जंगल ही जंगल है। तो जब अगर यहाँ आप घूमने आएंगे तो बहुत ही एक खूबसूरत व्यू आपको मिलेंगे, सेल्फी पॉइंट आपको मिलेंगे। तो फाइनली दोस्तों देखिए कि हम डैम के ऊपर आ चुके हैं और यहाँ पे देखिए लिखा है वेटलैंड चंद्रप्रभा बांध, जो काफ़ी खूबसूरत पेंटिंग के रूप में बनाया गया, लेकिन वक्त के साथ वो पेंटिंग धूमिल हो गई है। और दोस्तों आप ये देख सकते हैं एक व्यू पॉइंट है और बांध। अब देखिए दोस्तों बांधों का जो मुख्य आकर्षण होता है ना वो उसका है ये फाटक होता है, जिसको गेट भी आप कहते हैं। तो ये फाटक है आकर्षण का मुख्य गेट। तो तकरीबन दोस्तों इसमें 12 फाटक लगाए गए हैं और चूँकि बरसात की कमी है इसलिए पानी अभी पूरी तरह से नहीं भरा है। और ये देखिए कि हाँ सीढ़ियाँ किस तरह बनाई गई ताकि आप नीचे जाके इसमें नहा भी सकते हैं, आनंद भी ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों डैम है तो ख़तरनाक है, क्योंकि लोकल लोग ही इसके बारे में जानेंगे कि इसमें क्या है। आप देख रहे हैं अभी काफ़ी ऊंचाई तक पानी इसमें आना बाकी है और जब काफ़ी ऊंचाई तक पानी आएगा उसके बाद ही ये जाएगा। तो दोस्तों एक चीज़ हम बता दें आपको कि जो चंद्रप्रभा ये नदी पे बना है, तो चंद्रप्रभा नदी जो है वो करमनाशा की सहायक नदी है और करमनाशा दोस्तों गंगा की सहायक नदी है। और दोस्तों इस डैम का निर्माण जो 1956 में हुआ था, यानी प्रथम पंचवर्षीय योजना में हुआ था। दोस्तों आगे चलते हुए हम दूसरी छोर पर चल रहे हैं ताकि दूसरी छोर से हम दूसरी तरफ का भी कुछ नज़ारा, कुछ लुत्फ़ आपको दे सके पिक्चर्स के रूप में। तो दोस्तों एक चीज़ और है कि जो ये बांध है वो इतना बड़ा बांध है, आप कह सकते हैं दोस्तों कि चंदौली ज़िले का एक सबसे बड़ा बांध है, क्योंकि इस बांध से 53 नहरें निकलती हैं। जो एक दो नहीं दोस्तों, 53 नहरें निकलती हैं, जो तकरीबन 5000 हेक्टेयर भूमि की सिंचाई करती है। यानी बीघे में कहेंगे तो लाखों बीघे ज़मीन की सिंचाई इस बांध से होती है। तो दोस्तों आइए थोड़ा हम पीछे से भी बांध का नज़ारा देखते हैं, यानी उस फाटक का जहाँ से कि पानी गिरना होता है और गिर करके जाता है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ से जो पानी गिरता है वो खेतों में नहीं जाता, क्योंकि ये फाटक जब भी बनाए गए हैं, जो बड़े बड़े फाटक होते हैं वो निकासी फाटक होते हैं। यानी बांध अगर खतरे के निशान से ऊपर हो जाए, यानी पानी एकदम इतना जो उसका एक लेवल होता है उस लेवल से अगर नीचे ऊपर हो जाए तो फिर यहाँ से खोल करके पानी नदी में बहाया जाता है और ये पानी बहते बहते करमनासा नदी में जाती है, क्योंकि यही वो रास्ता है जो चंद्रप्रभा नदी का, जिसके बीच में ये डैम बना दिया। तो आप नीचे का नज़ारा देख रहे हैं, काफ़ी खूबसूरत है, क्योंकि पानी जाने की वजह से पेड़ पौधे शुरुआत में नहीं है, बाद में है। तो ये पूरा Chandra prabha wildlife sanctuary आता है तो पूरा जंगल ही जंगल है, लेकिन आप देख रहे हैं कितना मोटे मोटे पिलर से ये बनाया गया है। और आप देखिए कि हर तरफ छोटी छोटी सीढ़ियाँ लगाई गई हैं नीचे ऊपर उतरने के लिए, ताकि उसकी मरम्मत और उसका रख रखाव किया जा सके। तो आप देख रहे हैं मोटी सी दीवार है जिस पे से चल करके हम आपको बीच से आपको व्यू देंगे, पिक्चर्स देंगे इस बांध का जो डिलीवरी सेंटर है कि देखिए कैसा वो दिखता है। तो दोस्तों देखिए अभी हम पूरे बीच में नहीं गए हैं, लेकिन आप देखिए कि बाद में थोड़ा थोड़ा रिसाव हो रहा है, जो बीच बीच में पानी निकल रहा है वो कोई खुला हुआ द्वार नहीं है, वो रिसाव है, जिसकी मरम्मत का काम के लिए सरकार शायद संभवतः काफ़ी फंड रिलीज कर चुकी है। जब इसका निर्माण मतलब मरम्मत का कार्य पूरा हो जाएगा तो ये लीकेज बंद हो जाएगी। जो तो देखिए कितनी मोटी दीवार है, सब सोचिए कि जब पानी इस पे से गिरेगा और पानी के जब तूफान और बेग मचेगा तो क्या हम और आप यहाँ पे चल पाएंगे। लेकिन दोस्तों पानी कम है और नहीं है। ये देखिए दो छोटे छोटे जो तहखाने टाइप के दिख रहे हैं, तो दोस्तों ये तहखाने नहीं है, ये वक्त बेवक्त इस नदी में पानी रिलीज करने का छोटा सा द्वार है, लेकिन वहाँ से पानी रिलीज नहीं हो रहा है। और एक चीज़ है यह भी है कि पानी अगर नहीं गिर रहा है तो देखिए आनंद है यहाँ पे घूमने फिरने का, अच्छा आनंद। हम यहाँ नीचे तक आ सकते हैं। आप देख लीजिए एक महानुभाव हैं नीचे आकर के मछली वछली पकड़ करके अब देखिए उसकी साफ़ सफाई कर रहे हैं। थोड़ा अच्छा सा व्यू हम आपको देते हैं। ये देखिए कितना आसानी से बैठ करके उसकी सफाई हो रही है, पानी पर्याप्त उनके सामने है ही है। और आप देख रहे हैं काफ़ी मछलियाँ इकट्ठा किए हुए हैं। और दोस्तों दो महानुभाव और हैं जो अभी पकड़ने में बिजी हैं, शायद उनकी क्वांटिटी भी पूरी नहीं हुई है जितनी उन्होंने सोची रही होगी। तो ये देख लीजिए दो महानुभाव हैं, ये कांटा डाले हुए हैं। ये देख लीजिए हाथ में उनके छोटे से बांस का टुकड़ा है जिसमें कांटा फंसाए हुए हैं और ये अपना पूरी तरह से मग्न है एकदम से मछली पकड़ने में। तो इनकी क्वांटिटी अभी नहीं पूरी हुई है तो इसीलिए मछली पकड़ रहे हैं। और बगल में एक और लोग हैं, वो भी अपना इसी कांटा फेंके हुए हैं। और आप देख लीजिए जब पानी का बहाव करके जो पेड़ पौधे यहाँ पे होते हैं शुरुआत में ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि वेग बहुत ज़्यादा होता है जब पानी डिस्चार्ज होता है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि Chandra prabha dam है और चकियाँ चंदौली में है जो उत्तर प्रदेश में दोस्तों स्थित है। तो जब कभी भी आप Chandra prabha wildlife sanctuary आइए तो आप इस डैम को ज़रूर देखने आइए, क्योंकि दोस्तों डैम ही एक ऐसा है जो किसानों के चेहरे पे खुशी रखता है। क्योंकि अगर डैम भरा हुआ है तो किसान के चेहरे खिले हुए हैं, क्योंकि वो पता है कि बारिश कम भी होगी तो भी डैम खुलेगा, नहरें लबालब हो जाएंगी, खेतों में पानी सिंचाई होगी और अपनी फसल को वो अच्छे से उगा पाएंगे, पैदा कर पाएंगे। तो लेकिन जैसे मौसम ये देख लीजिए कि किस तरह सुहाना मौसम भी है, हम बारिश के समय में ही हैं तो सुहाना मौसम है और खूबसूरती बहुत ज़्यादा है। तो जब भी वक्त मिले अगर आप यहाँ Chandra prabha wildlife sanctuary में आइए तो इस डैम में घूमने के लिए आप दोस्तों ज़रूर आइए, ताकि आनंद ले सकें कि Chandra prabha dam में क्या है, चंदौली ज़िले में दोस्तों है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों उसके बाद वीडियो लाइक कीजिए, वीडियो को दोस्तों शेयर कीजिए और जो नए मित्र हैं दोस्तों वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तभी तो हमारे आपका जो है वो रिलेशन बढ़ता रहेगा और प्रेम बढ़ता रहेगा, ताकि हम आगे भी एक दूसरे से जुड़े रहेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।